Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. तो क्या हाल है भाई, मौज मस्ती कर रहे हो कि नहीं, है ना? मौज मस्ती होती रहनी चाहिए। और देखो भाई तुम्हारे बड़े भैया ने क्या हेलो लिखा है भाई, क्या राइटिंग है भाई, मौज कर दी। डॉक्टरों वाली राइटिंग तो कोई हमसे सीखे, है ना। आज भी हम मौज मस्ती के साथ पढ़ रहे हैं भाई chapter 3 के नोट्स, और इतने ईजिली बस मस्ती के साथ चैप्टर खत्म कर देंगे कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। पहले शुरू करते हैं कि टॉपिक में क्या क्या पढ़ना है हमको, टॉपिक्स क्या क्या है चैप्टर में भैया। Mineral, types of mineral, extraction of mineral, distribution of mineral. एक शब्द में समझो चैप्टर ही है पूरा mineral ऊपर। भैया हमको तो यही नहीं पता mineral क्या होता है। शाबाश, proud of you, very good, मुझे यही उम्मीद थी, बट कोई दिक्कत नहीं, इस वीडियो में हम सब कुछ कवर करेंगे, तो टेंशन बिल्कुल मत लो। तुम्हारी ये वीडियो फुल ऑन हेल्प करने वाली है फुल ऑन एग्जाम में मार्क्स लाने के लिए। अलग अलग कंट्रीज की बात कर रहे होंगे, एशिया कंट्री है भैया आप तो बेइज्जती कराओगे, ये कंट्री थोड़ी है, ये कॉन्टिनेंट्स हैं, Asia, Europe, North America, South America, Africa and Australia, Antarctica, ये 7 कॉन्टिनेंट्स हैं। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया में, और ये सब कुछ जो आपके सामने आ रहा है ये सब कुछ हम पढ़ रहे होंगे। तो फटाफट अब टाइम वेस्ट क्या करना, शुरू ही कर देते हैं। शुरू करते हैं भैया mineral के साथ। क्या होता है mineral? Definition, let's come to the definition. तो चलो भाई देखते हैं कि mineral क्या होता है। Mineral is a naturally occurring substance that has a definite chemical composition is called a mineral. क्या होती है भैया डेफिनेशन? देखो इसको ना रटना है, सच बता रहा हूं इन शॉर्ट भाई, दुनिया भर के टीचर अलग अलग ज्ञान देते हैं, मैं साफ बोल रहा हूं इस लाइन को रटना है। mineral क्या होता है? एक नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है जो इसके अंदर एक डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन मिलता है। हाँ तो मैं क्या कह रहा था, एक डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन जिसमें मिलता है वो mineral होता है। भैया समझ में आ गई डेफिनेशन, चलो अब आगे बढ़ते हैं। mineral क्या होते हैं? Are not equally distributed, बराबर नहीं डिस्ट्रीब्यूट किए गए होते। Minerals are formed in different types of geological environment, अलग अलग जियोलॉजिकल यानी कि अलग अलग ज्योग्राफिकल कंडीशंस में ये बनते हैं और वेरिंग, सबकी अलग अलग कंडीशन होती है। They are created by natural processes without any human interference. Very important point याद रखना कि जितने भी मिनरल्स होते हैं ना वो नेचुरली अकरिंग होते हैं, यानी कि इंसानों का कोई रोल नहीं होता उनको बनाने में, तो खुद बनते हैं। They can be identified on the basis of their physical properties such as colour, density, hardness, chemical properties such as solubility. तो ये सारे ही जितने मिनरल्स हैं ना इनको आइडेंटिफाई करा जा सकता है अलग अलग प्रॉपर्टीज पे। किसी का कलर ब्लैक है, किसी का कलर ब्लू है, किसी की डेंसिटी ज्यादा है, किसी की हार्डनेस कम है, किसी की केमिकल प्रॉपर्टी अलग अलग है, राइट। चलो अगला टॉपिक आ जाता है टाइप्स ऑफ मिनरल्स का। On the basis of composition, minerals are classified mainly as composition यानी कि वो किससे बने हैं, है ना, उसे कहते हैं composition। तो मेन मेन कौन से हैं? एक तो मेटेलिक हो सकते हैं और एक नॉन मेटेलिक हो सकते हैं। दोनों को ही हम अच्छे से देख रहे होंगे। चलो तो मेटेलिक कौन से होते हैं? सिंपल भैया, जो इसमें जिसमें क्या बोल रहा हूं मैं भी, सिंपल जिसमें मेटल हो, क्या जिसमें मेटल हो वो होते हैं मेटेलिक मिनरल्स। वेरी सिंपल, जिसके रॉ फॉर्म में मेटल हो।
Example iron ore, bauxite, manganese ore, ये सारे क्या हैं? ये सारे मिनरल्स हैं। इन मिनरल्स में से हम अलग अलग सब्सटेंस निकालते हैं। जैसे आयरन ओर में से आयरन निकलता है, बॉक्साइट में से कुछ निकलता है, मैंगनीज में से मैंगनीज निकलता है। अलग अलग आपके ओर हैं, उनसे अलग अलग मेटल मिलता है। वहीं मेटेलिक जो मिनरल्स होते हैं मे बी फेरस और नॉन फेरस। भैया फेरस क्या होते हैं? Ferrous minerals contain iron. देखो आपने आयरन के थोड़ी बहुत साइंस अगर आप पढ़ रहे हो ना, वैसे तो पढ़ते नहीं मुझे पता है, जो आयरन होता है उसका जो साइंटिफिक सिंबल होता है वो होता है Fe, है ना, फेरस, राइट, ये तो पता होगा ना। तो वो फेरस, इसीलिए कुछ मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो फेरस होते हैं। फेरस भैया कौन से हुए? जिसके अंदर आयरन हो गया। एग्जाम्पल के लिए iron ore, manganese ore, chromite, इन सब में से आयरन निकलता है। वहीं पे कुछ नॉन फेरस होते हैं। नॉन फेरस वो हो गए जिनमें आयरन नहीं होता, बट कोई और मेटल हो सकता है, जैसे कि गोल्ड हो सकता है, सिल्वर हो सकता है, कॉपर हो सकता है, लेड हो सकता है। हो गया clear? Very good. Non metallic mineral as simple as that, जिसके अंदर कोई मेटल ना हो। एग्जाम्पल के लिए लाइमस्टोन, चूना, माइका, जिप्सम, ये सारी ही चीजें। नेक्स्ट टॉपिक हमारा एक्सट्रैक्शन। मिनरल्स को निकाला कैसे जाता है, उनसे मेटल्स कैसे निकाले जाते हैं, उनसे उनका यूजफुल सब्सटेंस कैसे निकाला जाता है। Minerals can be extracted by mining, drilling और क्वेरिंग। तीन मेथड होते हैं। पहला, माइन कर दो, ड्रिल कर दो जमीन में, और क्वेरिंग ठोक ठोक के निकालो। The process of taking out minerals from rocks buried under the earth surface is called mining. Mining की डेफिनेशन मिल गई, क्या होती है? रॉक्स के अंदर दबा हुआ जो mineral है उसको खोद के बाहर निकालना is called mining करना। वहीं पे minerals that lie at shallow depth, यानी कि बहुत ही कम डेप्थ पे, ज़्यादा गहराई में नहीं होते और आराम से आउटर सरफेस से निकाल लिए जाते हैं, इसे कहते हैं ओपन कास्ट माइनिंग, यानी कि ज़्यादा आपको डीप नहीं जाना पड़ेगा। The mining in which deep bores, बहुत गहरे गहरे गड्ढे called shaft have to be made to reach mineral deposit that lie at a great depth is called shaft mining. और शाफ्ट माइनिंग कब होती है? जब बहुत ही ज़्यादा गहराई में आपको जाना पड़े mineral को निकालने। डीप वेल्स क्या होते हैं? डीप वेल्स are bored, यानी कि बड़े बड़े कुएं, गड्ढे कर दिए जाते हैं to take minerals out called drilling. अब ड्रिलिंग की डेफिनेशन मिल गई। Deep wells are bored, bored यानी कि जमीन के अंदर छेद करना, to take minerals out is called drilling. Petroleum और नेचुरल गैस जो होते हैं वो इसी प्रोसेस से, ड्रिलिंग के प्रोसेस से निकाले जाते हैं। Minerals that lie near the surface are simply dug out. मैंने बोला खोद खोद के जो mineral निकालते हैं उन्हें क्वेरिंग कहा जाता है, क्योंकि ये वो mineral हैं जो ऑलरेडी सरफेस पे पड़े हुए हैं, बस इन्हें पत्थरों से अलग करना ही, पत्थर में दब जाते हैं। नेक्स्ट is distribution, कैसे डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। Minerals occur in different types of rocks such as igneous rock में पाए जाते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स में या फिर सेडिमेंट्री, इन तीन तरीके की रॉक्स में मिनरल्स पाए जाते हैं। जनरली मेटेलिक मिनरल्स जो हैं वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में पाए जाते हैं।
मेटामॉर्फिक के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? आयरन ओर नॉर्थ स्वीडन में, कॉपर ये कहाँ है वो मत याद रखो, iron ore, copper ore, nickel deposit और क्रोमाइट्स, प्लैटिनम, ये सारे होते हैं। नाम याद रख लो, कहाँ होते हैं वो इतना नीडी नहीं है। सेडिमेंट्री रॉक्स की बात करें तो लाइमस्टोन, ये नॉन मेटेलिक है, है ना, पता चल गया। लाइमस्टोन होता है of Caucasus region of Caucasus region of France, manganese deposit of Georgia and phosphate beds of Algeria. Asia की बात करें तो आप देखो एक एक करके हम किसकी बात करेंगे, एक एक करके हम रीजन्स जितने भी हमारे क्या है कॉन्टिनेंट्स हैं उनकी बात करेंगे। एशिया की बात करें तो चाइना और इंडिया जो है इन दोनों के पास काफ़ी अच्छे अमाउंट में लार्ज आयरन ओर के डिपॉजिट हैं, यानी कि इंडिया में और चाइना में आयरन ओर्स बहुत सारे हैं। The continent produces more than half of the world's tin. ये जो कॉन्टिनेंट है ना एशिया, पूरे वर्ल्ड का हाफ टिन जो होता है, टिन एक मेटल आपने सुना होगा, वो यही प्रोड्यूस करता है। China, Malaysia and Indonesia are among the world's leading tin producer. China also leads in producing production of lead, antimony and tungsten. अब चाइना को आपने बचपन से सुना होगा कि चाइना बहुत डेवलप है, बहुत आगे है, बहुत आगे है। अब आप एक्चुअली पढ़ रहे हो कि वो किस में आगे है, वो प्रोडक्ट किस चीज़ के प्रोडक्शन में आ गए। लेड एक मेटल होता है वो वहाँ बनता है, एंटीमनी और टंगस्टन, टंगस्टन के बल्ब होते हैं हमारे, जितने भी बल्ब लगे हैं सब में टंगस्टन लगा हुआ होता है, वो सब कहाँ बनता है? चाइना में बनता है। Asia also has deposit of manganese, bauxite, nickel, zinc, copper, ये सारे भी एशिया में पाए जाते हैं। Next is Europe. Europe की बात करें, it is a leading producer of iron ore in the world. अब आयरन ओर वैसे तो इस एरिया में एशिया में भी काफ़ी थे, बट यूरोप में वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा आयरन ओर पाया जाता है। Russia, Ukraine, Sweden, France have large deposits of iron ore. Minerals deposit of copper, lead, zinc, manganese, nickel are found in Eastern Europe and European Asia. इस एरिया में ये सारे डिपॉजिट भी पाए जाते हैं। नॉर्थ अमेरिका की बात करें तो mineral deposits in North America are located in 3 zones. तो टोटल 3 जोन्स बना दिए गए हैं नॉर्थ अमेरिका में। पहला the Canadian region north of the Great Lakes. कौन सा रीजन है पूरा याद करना पड़ेगा, देखो ये आपको, the Canadian region north of the Great Lakes, वहां पे कौन सा क्या क्या पाया जाता है? Iron ore, nickel, gold, uranium, copper, ये सारा। उसके बाद दूसरा कौन सा है? The Appalachian reason, जहां पे कोल पाया जाता है, और mountain ranges of the west, जहां पे कॉपर पाया जाता है। तो देखो याद करने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं, कुछ भी बना दो। ये जो एपलेशियन है इसको आप एप्पल याद रख लो, एप्पल इन कोल ऐसे याद रख सकते हो। Mountain ranges in the west, तो माउंटेन पहाड़ों में है कॉपर, लेड, जिंक, गोल्ड और सिल्वर। इस तरीके से आप बोलोगे ना उल्टी सीधी लाइनें बना के तो याद हो जाएगा। मेन चीज याद करने की बस यही है, Canadian region north of the Great Lake. तो ग्रेट लेक्स का जो कैनेडियन रीजन है नॉर्थ का, इस तरीके से आप हिंदी में बोलोगे तो याद रहेगा। हमारा दिमाग जो हमारी नेटिव लैंग्वेज है ना, उनमें चीज़ों को ज़्यादा आसानी से याद कर पाता है, इसीलिए हम किसी की बातों को, पिक्चरों को आसानी से याद करते हैं। तो वही ट्रिक यूज़ करनी है। इंग्लिश में पढ़ोगे भूल जाओगे, हिंदी में एक सेंटेंस बनाओ उल्टा सीधा अंट संट, वो याद रहेगा।
साउथ अमेरिका तो आयरन ओर ब्राजील में, कॉपर ओर चाइल और पेरू में, टिन ब्राजील और बोलिविया में, Mineral ऑयल आपका वेनेजुएला, अर्जेंटीना, चाइल्ड पेरू और चाइल्ड कुछ लोग चिली भी बोलते हैं, ठीक है, it's okay, up to you, maybe मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो। South America also has large deposits of gold, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica. भैया इतना कुछ याद करने को हो रहा है। देखो यार geography ऐसी ही है, है ना, geography is all about facts जो कि ऑलरेडी हमारी दुनिया में है। तो आपको ऐसे ऐसे तरीके निकालने पड़ेंगे खुद के। देखो कोई ऐसा तरीका नहीं है जो एक बंदा बता दे और वो यूनिवर्सल हो जाए, नहीं, हर इंसान के याद करने का तरीका अलग है। तो आप अपना टाइम डिसाइड करो कब पढ़ना है, डिसाइड करो किस तरीके से आपको याद रहती हैं चीज़ें, क्या आपको लिख के याद रहती हैं, क्या आपको कहानी बना के याद रहती हैं, क्या आपको किसी और को पढ़ा के याद रहती हैं। अलग अलग इंसान का अलग अलग तरीका। मेरा तरीका था मैं किसी को पढ़ा देता था, मुझे याद रहती हैं। अब तुम सोचो मैं इसीलिए पढ़ा रहा हूँ, नहीं भैया, अब तो मैं पास कर ली 8th class, it's okay, ठीक है, बट तुम ये तरीका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। अफ्रीका की बात करते हैं। Africa it is the world's largest producer of diamonds. Africa आपने सुना होगा ना, वर्ल्ड का सबसे गरीब देश है, ऐसा सुना है ना। नाइजीरिया, ओह कितना गरीब, बट ये भी याद रखो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है डायमंड्स का, वो भी अफ्रीका ही है। गोल्ड की बात करें तो साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायर में। ऑयल की बात करें तो नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला में। और बाकी mineral जो हैं वो अफ्रीका में पाए जाते हैं, वो कौन कौन से हैं? Copper, iron, chromium, uranium, cobalt and bauxite. Australia, it is the largest producer of bauxite in the world. देखो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जरूर याद रख लेना, हर आपका जो कॉन्टिनेंट है उसका वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर क्या बनाता है वो याद रखना। बाकी सारे जो है leading producer of gold, diamond, ये तो थोड़ा कॉमन भी लिख दोगे ना, बस वर्ड का हेर फेर करके कुछ नहीं होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट सब कॉमन है। मैं आपको बताऊं एक अच्छी ट्रिक बताऊं याद करने की। आप क्या करो, जितने भी यहाँ पे नाम आ रहे हैं ना, कॉपर, लेड, स्क्रीनशॉट लेते जाना, ये जो नाम आ रहे हैं इन सारे नामों को पहले एक साथ लिख दो अलग अलग, कॉपर, लेड, जिंक, निकल, सब कुछ लिख दिया, डायमंड, गोल्ड जो जो दिखे, उसके आगे बस ये लिखते जाओ कि वो कहाँ कहाँ पाया जाता है। कॉपर सातों में पाया जाता है, आप देखोगे कॉपर सब में मिलेगा, तो बस कॉपर तो याद हो गया, कॉपर सब में चेपना है। उसके बाद लेड, लेड 5 में होता है, ठीक है यार, याद रख लो, किस में नहीं था, बस 2। तो इस तरीके की ट्रिक्स बनाओगे तो आसानी से याद कर पाओगे, बट हाँ मेहनत करनी पड़ेगी। तुम सोचो बस ऐसे सुन के हो जाएगा, नहीं होगा, कुछ याद नहीं रहेगा, सब भूल जाओगे। Kalgoorlie and Coolgardie areas of Western Australia have the largest deposits of gold. अभी फिर कह रहा हूँ, जाओ कॉपी लेके आओ, फटाफट बैठो और 2 मिनट में ये काम कर दो, ये सारी चीज़ें लिखते जाओ, सब हो जाएगा। एंटार्क्टिका की बात करें तो deposits of coal in the trans Antarctic mountains, trans Antarctic mountains जो है वहां पे कोल का डिपॉजिट है, and iron near the Prince Charles mountains of East Antarctica. तो ये दो जगह हैं आपकी, एक तो ट्रांस एंटार्क्टिक माउंटेन और दूसरा Prince Charles mountains East Antarctica में। यहाँ पे एक जगह आयरन ओर पाया जाता है, एक जगह कोल पाया जाता है।
और बाकी ये सारे भी तो सब जगह हैं। Iron, gold, silver, oil are also present in commercial quantities. Indian distribution की बात करें, अभी हमने क्या बात करी थी, वर्ल्ड डिस्ट्रीब्यूशन की। अब आयरन की बात करें तो झारखंड में, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका में। आपको इंडिविजुअली याद करना पड़ेगा। JOCMP GMAK, ऐसे याद रख लो। JOCMP GM, या तो K कर दो या A से कुछ और ना हो जाए, तो J से झारखंड, O से उड़ीसा, C से छत्तीसगढ़, M से मध्य प्रदेश, लो P भी अलग मत याद करो, मध्य प्रदेश, G से गोवा, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका। बॉक्साइट झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु। कितने कॉमन हो गए? झारखंड कॉमन है, उड़ीसा कॉमन है, छत्तीसगढ़ कॉमन है, मध्य प्रदेश कॉमन है, गुजरात कॉमन नहीं, गड़बड़ हो गया, गुजरात तो नहीं है, महाराष्ट्र कॉमन है। तो इतने सारे तो कॉमन ही हो गए। बस याद कर लो कि बॉक्साइट के लिए अलग से कौन कौन से थे, एक गुजरात था, एक तमिलनाडु था। लो जी, आयरन और गुजरात बराबर हो गए, बस कर्नाटका मत लिख देना। माइका, माइका आपका झारखंड फिर आ गया, बिहार, आंध्र प्रदेश और Rajasthan. India is the largest producer and exporter of mica in the world. Mica जो होता है उसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड में, ये जरूर याद रखना। कॉपर की बात करें तो राजस्थान, MP, Jharkhand, अभी तक देखो झारखंड सब में आ रहा है और मध्य प्रदेश भी काफी में आ रहा है, कर्नाटका भी दूसरी बार आ गया और आंध्र प्रदेश भी दूसरी बार आ गया। रिपीट हो रहे हैं, तो आपको बस ये देखना है कौन कौन से रिपीट हो रहे हैं, कहां कहां रिपीट हो रहे हैं। मैंगनीज की बात करें तो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, फिर से आंध्र आ गया। लाइमस्टोन बिहार, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, है ना, रिपीट हो रहे हैं, फिर से रिपीट हो रहे हैं, राइट। चलो गोल्ड की बात करें तो कोलार, कोलार माइंस, KGF किस किस को याद आ गई, KGF, Kolar gold mines जो है पूरी वो वहीं से स्टोरी है, मतलब वो तो इमेजिनेटिव है बट रियल में कोलार फील्ड जो है ना कर्नाटका के, वहां पे भाई अंधा गोल्ड है, कभी हुआ करता था, अब तो बहुत कम हो गया। These mines are among the deepest in the world which makes mining of this ore a very expensive process. अब ये बड़ी बात है क्योंकि वहां पे बहुत डीप है तो बहुत ही महंगा हो जाता है गवर्नमेंट के लिए वहां से ओर को निकाल पाना। Salt, it is obtained from sea, lake, rock. India is one of the world's leading producer and exporter of salt. हमारे पास इंडियन ओशन है, अपना नाम का ओशन है, तो हम क्यों नहीं यूज करेंगे उसको। यूज ऑफ मिनरल्स की बात करते हैं। Minerals are used in many industry. Mineral भाई, mineral है क्या? Mineral एक्चुअली में तो मेटल ही है ना, उसे आगे जाके मेटल बनना है, तो वो हर इंडस्ट्री में यूज होगा भाई। ज्वेलरी बनाने में कॉपर, आपका हर चीज़ कॉइन से लेके पाइप बनाने सब में कॉपर यूज होता है। सिलिकॉन कंप्यूटर इंडस्ट्री में चिप, माइक्रो प्रोसेसर, ये वो सब कुछ। एल्यूमिनियम से सारी बॉक्स, मतलब बॉक्साइट से हमें एल्यूमिनियम मिलता है, और एल्यूमिनियम तो हर चीज़ में, ऑटोमोबाइल में, एयरप्लेन में, bottle industry, building industry, kitchen industry, सब कुछ। इवन एल्यूमिनियम तो फॉइल भी होता है, है ना। तो इस तरीके से सब जगह यूज होता है। कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स की बात करते हैं, आप कंजर्व कैसे करना है।
Minerals are non renewable resource. पहले तो ये याद रखना, मिनरल्स नॉन रिन्यूएबल हैं, जितने दुनिया में हैं वो हैं, उसके बाद वो खत्म हो जाएंगे। नॉन रिन्यू, वो रिन्यू नहीं हो सकते। It take thousands of years for the formation and concentration of minerals, हज़ारों साल लगते हैं, तो इंसान प्रजाति तो फिर से नहीं बना पाएगी उसको। The rate of formation is much smaller than the rate at which human consume these mineral. देखो इंसानों के लिए बस ये एक वो है, क्या बोलते हैं, लॉटरी है कि हमें मिल गई है ये, है ना। अब हम खत्म कर रहे हैं बहुत खतरनाक तरीके से, बहुत तेज़ी से, बट ये हम भूल जाते हैं कि ये बहुत ही स्मॉलर रेट से बनते हैं कि एक बार ये ख़त्म हो गए तो फिर बचेगा कुछ नहीं। How to conserve minerals by reducing wastage in the process of mining. तो किस तरीके से कंजर्व कर सकते हैं? पहला, माइनिंग के प्रोसेस में जो वेस्ट होता है उसको थोड़ा रोक के रिसाइकल करके मेटल को, एक और अच्छा तरीका है जिससे रिसोर्स को बचाया जा सकता है। Now let's talk about what are power resource. Power और energy is necessity for industry, agriculture, transport, communication, सबके लिए, डिफेंस के लिए। तो पावर या फिर एनर्जी, जैसे इलेक्ट्रिसिटी हो गई या कोल हो गया या पेट्रोल हो गया, ये सब क्या है? ये एक्चुअली पावर है, ये फ्यूल कहते हैं जिसको ना, फ्यूल है ये। सारी इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन सब इसी से रन होता है। Power resources are categorized as दो तरीके के पावर रिसोर्स बनाए गए। पहला कन्वेंशनल रिसोर्स, दूसरा नॉन कन्वेंशनल रिसोर्स। डिफरेंस देखते हैं। पहले बात करते हैं कन्वेंशनल की, ठीक है। कन्वेंशनल दो आपके कैसे कैसे हो गए, एक तो हो गए ऑयल और नेचुरल गैस, एक हो गए कोल और एक हो गए फायरवुड, एक हो गए हाइडल पावर। चारों को अच्छे से पढ़ना है। ऑयल के डिसएडवांटेजेस पढ़ लो, ईजी होता है ट्रांसपोर्ट, टैंकर में भर के इधर से उधर। Basis of petrochemical industry, oil जो है पूरा बेसिस है। और डिसएडवांटेज दोनों के ही, नेचुरल गैस के और किनके, ऑयल के, दोनों क्या है, depletion of oxygen due to oil spillage and gas leakage, pollutant released cause by acid rain. तो देखो खुद पढ़ पा रहे हो, बहुत ईजी हैं, सिंपल हैं। ऑयल और नेचुरल गैस के अपने अपने एडवांटेज हैं। ये क्या है, ईजी टू ट्रांसपोर्ट है, पाइपलाइन के थ्रू आपका एलपीजी बढ़ती है पूरी दुनिया में, दुनिया में मतलब हमारी किचन्स तक आती है। क्लीन है ये, ऑयल से ज़्यादा क्लीन है और चीप है, सस्ता है, एलपीजी सस्ती है। बट डिसएडवांटेज यही है कि पोल्यूशन बहुत करता है। वहीं पे फायरवुड की बात करें, लकड़ी, लकड़ी का काम आती है, ईजी एक्सेस है, बहुत आसानी से मिल जाती है, कोई भी पेड़ काटो लकड़ी मिल जाती है। और provide energy to large number of people. और लकड़ी ना काफ़ी लोगों को एनर्जी देती है। पहले के टाइम पे तो लकड़ी से ही सारा खाना वाना बनता था, सारा काम वही होता था। कोयला भी लकड़ी से ही बनता है, तो ट्रेन चलती थी पहले तो। उसके बाद क्या हुआ, उसके डिसएडवांटेज हो गए क्या, कलेक्शन is time consuming, बहुत टाइम लगता है पेड़ काटने में, पॉल्यूटिंग है भाई, पॉल्यूट बहुत करता है क्योंकि आग लगती है, पॉल्यूशन बहुत होता है, प्रमोट ग्रीन हाउस इफेक्ट करता है और डिफॉरेस्टेशन बहुत होता है। सिंपल है। कोल की बात करें, एक्सटेंसिवली अवेलेबल, बहुत ज़्यादा है, तो ये इसकी एडवांटेज है। और वहीं पे एफिशिएंट है कन्वर्जन टू इलेक्ट्रिसिटी, कोल से इलेक्ट्रिसिटी बनाना काफ़ी एफिशिएंट है।
बट अगेन ये पॉल्यूटिंग है और ये बल्कि है, ट्रांसपोर्ट करने में भारी पड़ जाता है बहुत, है ना, ट्रेन की ट्रेन लगती है पूरी इसको ट्रांसफर करने में। हाइडल पावर, हाइडल क्या होता है? Non polluting, promote irrigation and fishing, cheap. अब देखो हाइडल यानी कि डैम होते हैं ना, डैम से इलेक्ट्रिसिटी बनती है, वो होते हैं हाइडल पावर। बट इसकी दिक्कत क्या है? डिस्प्लेसमेंट ऑफ लोकल कम्युनिटी, जहां डैम बनता है आसपास के लोगों को वहां से हटा दिया जाता है, गांव के लोगों को। इनंडेट्स लो, क्या इनंडेट्स जो होते हैं वो लो हो जाते हैं, यानी कि बाढ़ वगैरह को ये प्रमोट करते हैं आसपास के जो लो लाइंग एरियाज होते हैं ना, और मतलब जो नीचे एरियाज है वहाँ पे बाढ़ आ जाती है। एक्सपेंसिव टू सेटअप, बहुत महंगा पड़ता है, गवर्नमेंट लगती है भाई, प्राइवेट तो आप अपना डैम बना ही नहीं सकते, सोचो आह चलो अपना डैम खोल लिया जाए, पैसा कमाएंगे अंधा, ऐसा नहीं होता। These sources which have been in common use for a long time are called conventional source of energy. तो ये वो सोर्स हैं जो बहुत लंबे टाइम से कॉमन यूज होते हैं, इन्हें कहते हैं कन्वेंशनल। फायरवुड और fossil fuel are two main conventional, है ना। फायरवुड के बारे में अभी हमने पढ़ लिया, लकड़ी, और फॉसिल फ्यूल, फॉसिल फ्यूल क्या होता है? पेट्रोल वगैरह, ये सब फॉसिल फ्यूल है actually. Remains of plant and animal, plant और एनिमल की जो रिमेन्स होते हैं, यानी कि जब वो मर जाते हैं उनकी जो बॉडी बचती है, जो कि अर्थ के अंदर दब चुके हैं मिलियंस ऑफ ईयर्स से, वो हीट और प्रेशर की वजह से फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं। कोल, पेट्रोल, नेचुरल गैस, ये सारे क्या हैं? फॉसिल फ्यूल हैं, जो कि मेन सोर्स हैं आज के टाइम पे कन्वेंशनल एनर्जी, जिसे अभी हमने पढ़ा। Fossil fuel are in limited quantity, पर दुख की बात यही है कि वो बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटी में है, and the rate at which the growing world population is consuming them is far greater than the rate of their formation. तो देखो कोई भी चीज़ जिस रेट से बन रही है इक्वल होना चाहिए ना, उसी रेट से हम उसको खर्च भी करें, बट उल्टा है यहाँ पे, ये इक्वल नहीं है, हम खर्च कर रहे हैं बहुत तेज़ी से और वो चीज़ बनती है बहुत स्लोली। तो क्या होगा भैया, आने वाले टाइम में ख़त्म हो जाएगा, हम कुछ खर्च नहीं कर पाएंगे और बनने में लगेंगे सालों साल, तो कुछ बचा ही नहीं। नेक्स्ट is कोल, बहुत अबंडेंटली फाउंड है, ये फॉसिल फ्यूल है, ये भी एक डोमेस्टिक फ्यूल ज़्यादा यूज़ होता है, यानी कि घरों वरों में, बड़ी इंडस्ट्री थोड़ा कम होता है। आयरन और स्टील की इंडस्ट्री में स्टीम के इंजन होते हैं जो जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, हुआ करते थे, अब तो नहीं होते। Electricity from coal is called thermal power. Thermal power plant जरूर सुनेंगे आपने, वो क्या है? जब इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है कोल से। Giant fern and swamps got buried under the layer of earth millions of years ago, converted into coal, therefore referred to as buried sunshine. क्या क्या किसको बोला गया buried sunshine? किसको बोला गया? जो फर्न्स, फर्न्स क्या होते हैं? एक तरह के पेड़ होते हैं, और स्वैम्प क्या, जहाँ पे पानी भर जाता है, गड्ढे, पानी से भरे गड्ढे। जब ये ज़मीन के अंदर दब गए मिलियंस ऑफ ईयर्स तक, तो ये क्या बन गए? कोल बन गए, और इन्हीं को क्या कहा गया? बरीड सनशाइन, यानी कि सनशाइन जो थी ना, बहुत सुंदर सी चीज़, वो दब गई। Producers in the world, China, USA, Germany, Russia, South Africa, France, ये बड़े से बड़े प्रोड्यूसर हैं कोल के। प्रोड्यूसर इंडिया में है कौन है? रानीगंज, झरिया, धनबाद, बोकारो इन झारखंड, झारखंड में सब मिलता है। पेट्रोलियम की बात करें तो petroleum is a thick black liquid. क्या है? थिक गाढ़ा काला लिक्विड है।
ये पाया जाता है between the layers of rocks and is drilled from oil fields located in offshore and coastal areas. तो ये कहाँ पाया जाता है? Layers of rock and is drilled. देखो पत्थरों के बीच में पाया जाता है कहीं, और उसके बाद ड्रिल करी जाती है ज़मीन के अंदर और तब वहां से इनको निकाला जाता है। This is then sent to refineries which process the crude oil and produce a variety of products like, अब उसके बाद जो ऑयल निकलता है ना अंदर से उसे कहते हैं पेट्रोलियम, है ना। अब पेट्रोलियम निकला और कहाँ गया? रिफाइनरीज में। रिफाइनरीज ने उसको एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जो आप आने वाली क्लास में पढ़ोगे, उसके थ्रू क्या किया जाता है, सेम एक ही पेट्रोलियम से वो डीजल बनाते हैं, पेट्रोल भी बनाते हैं, केरोसिन भी बनाते हैं, वैक्स भी बनाते हैं, प्लास्टिक भी बनाते हैं और लुब्रिकेंट भी बनाते हैं। ये सब कुछ पेट्रोलियम से बनता है। Petroleum and its derivative are called black gold. Petroleum और उसके जो डेरिवेटिव, ये सब डीजल पेट्रोल क्या है, डेरिवेटिव है। ये ब्लैक गोल्ड कहा जाता है क्योंकि बहुत वैल्यूएबल है और ये ब्लैक कलर के हैं। Producers in the world Iran, Iraq, Saudi Arabia, Qatar, USA, Russia, Venezuela, Algeria, ये सारे क्या हैं, बिगेस्ट प्रोड्यूसर हैं पेट्रोलियम के। इंडिया में बात करें तो Digboi in Assam, Bombay in High Bombay High in Mumbai and the deltas of Krishna and Godavari rivers. Natural gas, अगला आ गया natural gas. Natural gas is found with the petroleum deposit and is released when crude oil is brought to the surface. जैसे ही अभी हमने पेट्रोलियम की बात करी थी, उसे ही क्रूड ऑयल भी कहा जाता है। जब पेट्रोलियम को बाहर निकाला जाता है ज़मीन से तो उसके अंदर से एक गैस निकलती है, जिस गैस को कहते हैं नेचुरल गैस, है ना। ये पेट्रोलियम डिपॉजिट्स के साथ ही निकलती है और ये यूज़ की जाती है as a domestic and industrial fuel. हमने हमारे घर में जो CNG और LPG आती है ना, सुना है आपने, वो सब यही होती है, नेचुरल गैस ही होती है। बिगेस्ट प्रोड्यूसर कौन से हैं? रशिया, नॉर्वे, यूके, नीदरलैंड। और इंडिया में बात करें तो जैसलमेर, कृष्ण गोदावरी के डेल्टा और Tripura and some areas offshore in Mumbai. Why use fossil fuel should be checked. अब देखो फॉसिल फ्यूल्स का जो यूज़ है ना वो क्यों चेक किया जाना चाहिए। पहली बात तो हमारा कंजप्शन जो है फॉसिल फ्यूल का वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसकी वजह से जो रेट है फॉसिल फ्यूल्स का वो बहुत कम हो गया है, वो बहुत ही कम बचे हैं। The toxic pollutants released from burning these fuels are also a cause of concern. अब देखो पेट्रोलियम अगर अंधा बांट दिया जाए पूरी दुनिया में, लोग उससे आग जला रहे हैं, घर में कुछ भी कर रहे हैं, आग लगा रहे हैं, तो उससे क्या पेट्रोल की वजह से क्या हो रहा है, टॉक्सिक पॉल्यूटेंट्स, पॉल्यूशन बढ़ रहा है। अगला बात करते हैं हाइडल पावर की। How is hydel power generated? Dam की बात करेंगे बेसिकली, और कुछ नहीं है। रेन वाटर और river water stored in dams. Rain का पानी, रिवर का पानी डैम में इकट्ठा कर लिया जाता है और उसको बहुत ही ऊंची हाइट से एकदम से गिराया जाता है। क्यों? जब वो गिरता है तो वो किन पे गिरता है? टरबाइंस पे गिरता है। Flows through pipe inside the dam over turbine. Turbine एक ऐसी मशीन होती है जिसमें ब्लेड लगे होते हैं और वो ब्लेड जब घूमते हैं पानी की मदद से तो वो एनर्जी जो उसको घुमा रही है वो टरबाइन जो है वो स्टोर कर लेती है और वो स्टोर करके क्या बना देती है? इलेक्ट्रिसिटी बना देती है, जिसको कहा जाता है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। हाइड्रो पानी और पानी से बनी electricity, that's why hydro electricity. Clear?
Water discharge after the generation of electricity is used for irrigation. और जो पानी एक बार वहां से निकल जाता है उसके बाद उसको पेड़ पौधों में पानी देने के लिए, खेतों में पानी देने के लिए यूज़ किया जाता है। 1/4 of the world electricity is produced by hydel power. As of now इस समय पे पूरी दुनिया की 1/4 इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हाइडल पावर से बनाई जाती है। वर्ल्ड के प्रोड्यूसर की तो बात करें Paraguay, Norway, Brazil, China and important hydel power station in India Bhakra Nangal dam, Gandhi Sagar dam और Nagarjuna Sagar dam, Damodar valley project, ये सारे क्या हैं? ये सारे आपके हाइडल पावर स्टेशन हैं। अभी तक हमने बात करी कन्वेंशनल किसकी, सोर्स ऑफ एनर्जी की, and now will talk about non conventional. Conventional यानी कि एक तरह से समझ लो जो खत्म हो जाते हैं, वहीं पर नॉन कन्वेंशनल वो हैं जो खत्म नहीं होते, बहुत एनर्जी अंधी। तो कौन कौन से हैं? विंड एनर्जी। ये आपका ना एक, अभी मैं इसको यहाँ नहीं समझा रहा क्योंकि अभी नीचे हम इनको एक एक करके डीपली पढ़ेंगे जैसा कि मुझे लग ही रहा था। तो अभी यहाँ पे आप ना इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं थोड़ा जूम आउट कर रहा हूँ, ओहो ऊपर चला गया, सो that आप स्क्रीनशॉट ले लो आराम से, और उसके बाद इसको जब एंड में मेरा ख़त्म हो जाए आप इसको रिवाइज करना, ठीक है, इसकी मदद से। हाँ मेरे ख्याल से अब आएगा पूरा, देखो पहले इतना ले लो, लिया, चलो वेरी गुड। अब यहाँ पे नीचे का और नीचे का दिखाते हैं, यहाँ तक का भी ले लो, ले लिया, चलो वेरी गुड। सो पहला क्वेश्चन होता है why we need to use non conventional source of energy. भैया जरूरत क्या पड़ गई ये तो बता दो। The increasing use of fossil fuels is leading to its shortage. देखो भाई फॉसिल फ्यूल यूज हो रहे हैं बहुत तेजी से, जिसकी वजह से हो रही है उनकी शॉर्टेज। अब शॉर्टेज हो गई तो it is estimated that if the present rate of consumption continues the reserves of these fuel will get exhausted. यानी कि अगर इतनी तेज हो गई, इनका जो यूज है, कंजप्शन इतना बढ़ गया, एक टाइम पे ही खत्म हो जाएंगे। अब ये खत्म हो गए तो क्या करेंगे? उसके अलावा ये पॉल्यूशन भी बहुत कर रहे हैं, मतलब ओवर ऑल इन ऑल इनमें परेशानियां बहुत सारी हैं, है कि नहीं? वहीं पे non conventional source of energy जो ऐसे हैं जो ओहो हो ना नेचर को, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाते, ना कभी खत्म होते, एंड इनफाइनाइट एनर्जी है इनके पास, जैसे कि सोलर एनर्जी। भाई ऐसा नहीं है कि सोलर एनर्जी दुनिया में कुछ भी इनफाइनाइट नहीं है, राइट, हमने पढ़ा है मैथ्स में, बट सोलर एनर्जी इतनी ज़्यादा है कि आने वाले हज़ारों सालों की हमें टेंशन नहीं लेनी अगर हम सोलर एनर्जी को यूज़ करना सीख पाए। और आज के टाइम पे हम कर भी रहे हैं। सोलर एनर्जी को ट्रैप कर लिया जाता है जो सन से आती है सोलर सेल में। ये एक डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को फिर प्रोड्यूस करते हैं। इस तरीके से आपने छतों पे लगे देखे होंगे, ये क्या है, सोलर पैनल है। इन पे जैसे ही धूप आती है इसके में सोलर सेल होते हैं और ये उसको ट्रैप कर लेते हैं। टेक्नोलॉजी जो यूटिलाइज होती है सोलर एनर्जी में वो बहुत बेनिफिशियल है। ट्रॉपिकल कंट्रीज में जहाँ पे अबेंडेंट सनशाइन, जैसे हमारा इंडिया बहुत सनशाइन है, तो वहाँ पे तो बहुत फ़ायदा है।
और सोलर हीटर्स वगैरह में भी यूज होती है, सोलर कुकर, सोलर ड्रायर, हर चीज़ सोलर हो सकती है आज के टाइम पे। विंड एनर्जी की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है टर्बाइन। देखो विंड एनर्जी मतलब टर्बाइन। देखो एक टर्बाइन है, अब सेम टर्बाइन हमने कब पढ़ा था? डैम में पढ़ा था। डैम में हमने क्या करा था? पानी डाला था, टर्बाइन घूमने लगी और इलेक्ट्रिसिटी जाके जनरेटर के थ्रू, ट्रांसफार्मर के थ्रू, ग्रिड के थ्रू, भाई भैया आपने तो ज़्यादा कर दिया, देख इतना अभी मत सोच, बस ये सोच जनरेटर का काम है, अगर उसे मोशन मिला, कहीं से भी मोशन मिला तो वो इलेक्ट्रिसिटी बना देगा, इतना उसको आता है, बस उसको मोशन चाहिए। तो दो तरीके हैं, या तो पानी डाल दो बहुत तेज इसके ऊपर तो उसे कहते हैं डैम, और अगर या तो इसको हवा चला दो। तो हमने क्या करा, बहुत ऊंचाई पे इसको लगा दिया, बहुत तेज हवा आ रही है, हवा ने पंखों को घुमाना शुरू किया, पंखे घूमे, और जैसा मैंने आपको बताया था जनरेटर जो है वो एक ऐसा डिवाइस है जैसे ही उसको मोशन मिलता है ना वो इलेक्ट्रिसिटी बना देता है। तो उसको हवा से मोशन मिल गया, विंड मिल से उसने जनरेट कर दिया। फिर इसको ट्रांसफार्मर में ले गए, ट्रांसफार्मर ने इसकी फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दिया, मतलब ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। ग्रिड पे गया, ग्रिड से क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है, पूरी दूर दूर तक पहुंचता है और फाइनली हमारे घरों तक बिजली आ जाती है। ये जितना मैंने आपको बताया ना, ये सब कुछ मैंने यहाँ मतलब यहाँ पे लिखा हुआ आप पढ़ सकते हो। विंड फार्म जो है कहाँ है? नीदरलैंड्स में, जर्मनी में, डेनमार्क में, यूके और स्पेन में पाए जाते हैं। Next is nuclear power. What is nuclear power? इसको भी आपको अच्छे से बनाना सीखना है। तो न्यूक्लियर पावर किस में होती है? एटम में होती है। एटम को जब तोड़ा जाता है, दो प्रोसेस होते हैं, एक क्या होता है न्यूक्लियर, ओहो ये एन लिखा था मैंने, एक होता है न्यूक्लियर फिजन जिसमें न्यूक्लियर एक एटम को तोड़ा जाता है, और एक होता है न्यूक्लियर फ्यूजन जिसमें दो एटम को जोड़ा जाता है। अब इतना तुम्हें डीप में जाने की जरूरत नहीं है, जितना यहाँ लिखा है उतना समझ लो। देखो, nuclear power is obtained from energy stored in the nuclei of atoms of naturally occurring radioactive elements like uranium and thorium. These fuels undergo nuclear fission in nuclear reactors and emit power. तो देखो, यूरेनियम और थोरियम कुछ एलिमेंट्स हैं जिनका जो एटम है जब उसको तोड़ा जाए, उसका क्या न्यूक्लियर फिजन किया जाए, तो वो बहुत ज़्यादा एनर्जी एमिट करते हैं। तो यही क्या है, एक न्यूक्लियर रिएक्टर है जहाँ पे एक न्यूक्लियर को तोड़ा जाता है और उससे इतनी एनर्जी निकलती है जो कि टर्बाइंस में मतलब गर्म पानी को बहुत गर्म कर देती है, फिर उस गर्म पानी से टर्बाइंस घूम जाती हैं, एंड अगेन वही सारा सेम प्रोसेस, जनरेटर जो है उसको मोशन मिल गया तो उसने इलेक्ट्रिसिटी बना दी। बट आपको ज़्यादा नहीं लिखना था, लिखना इतना ही था कि न्यूक्लियाई ऑफ एटम्स जो हैं, जैसे कि radio active elements like uranium और थोरियम के, बस इन्हीं से हमको क्या मिलती है, न्यूक्लियर पावर मिलती है। ग्रेटेस्ट प्रोड्यूसर है इनके यूएसए और यूरोप। इंडिया में ये कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान और झारखंड में। Thorium is found in large quantities in monazite sands of Kerala. Kerala में काफ़ी हद तक थोरियम पाया जाता है। उसके बाद nuclear power station in India कहाँ कहाँ पे देख लो भाई, कलपक्कम में है, तमिलनाडु में है, कलपक्कम जो है तमिलनाडु में, तारापुर महाराष्ट्र में, और राणा प्रताप सागर नियर कोटा राजस्थान में, और नरोरा इन उत्तर प्रदेश एंड कायगा कर्नाटका।
Next is geothermal. What is geothermal? Let's try to understand. Heat energy obtained from the earth is called geothermal. Geo मतलब what is geo? Earth, and thermal गर्मी। तो अर्थ से निकलने वाली गर्मी को कहते हैं geothermal energy. The temperature in the interior of earth rises steadily as we go deeper. तो भाई जैसे जैसे हम अर्थ के और अंडर डीप में जाते जाएंगे टेम्परेचर और बढ़ता जाएगा और बढ़ता जाएगा। कभी कभी ये sometimes this heat energy may surface itself in the form of hot spring. कभी कभी हीट एनर्जी हॉट स्प्रिंग्स के फॉर्म में भी निकलती है। आपने कुछ कुछ मूवी वगैरह में देखा होगा, हॉट स्प्रिंग होते हैं, गर्म पानी निकल रहा होता है ज़मीन के अंदर से। वो कहाँ से? अर्थ की तो एनर्जी ले रहा है गर्म, कोई नीचे तो हीटर नहीं लगा रखा किसी ने, उनको हॉट स्प्रिंग्स कहते हैं। डोरेमोन में देखा होगा। This heat energy can be used to generate power, और यही हीट जो ज़मीन के अंदर से निकल रही है इसको यूज़ करा जा सकता है पावर को जनरेट करने के लिए। Geothermal energy in the form of hot spring has been used for cooking, heating, bathing for several years. अब देखो जिस जिस एरिया में क्या हॉट स्प्रिंग हो जाता है वहाँ पे उससे बहुत सारे काम किए जाते हैं, खाना पका लो, सब कुछ कर लो। भाई आपको हीट एनर्जी, हीट क्या है, एक एनर्जी है, उस एनर्जी को यूज़ कर लो डायरेक्ट और बस सारा काम आपका वैसे ही हो जाएगा। इंडिया, अब आप देख लो कहाँ कहाँ पे है लार्जेस्ट आपका, New Zealand, Iceland, Philippines, Central America में। इंडिया की बात करें तो मणिकरण हिमाचल प्रदेश में एंड पूगा वैली इन लद्दाख में। Next is tidal energy. क्या टाइड्स का नाम सुना है? Tides, high tide, low tide, अभी हम बात करेंगे, बट अभी मैं समझाता हूँ क्या होता है। टाइड्स आपने देखा होगा, जिसे कहते हैं लहरें। लहरें जब चलती हैं पानी की बहुत तेज़, तो सेम वही चीज़ टरबाइन घुमाने की शक्ति है उनके अंदर, क्योंकि वो बहुत तेज़ चलती हैं। तो इन लहरों से निकलती हुई जो एनर्जी है, जो हमें एनर्जी इनसे बनती है, उसे कहते हैं टाइडल एनर्जी। अब इसके बारे में थोड़ा पढ़ा जाए। Tidal energy can be harnessed by building dams at narrow openings of the sea. तो देखो क्या करते हैं, सी में जो पानी है भाई बहुत तेज़ी से बह रहा है, बहुत तेज़ी से। तुमने क्या करा, एक जगह पे पतला रास्ता बना दिया कि भाई पानी इस पतले रास्ते में से जाएगा। अब खुद सोचो, एक तरह से तुमने प्रेशर कर दिया, पाइप में से जब पानी निकल रहा होता है उसको तुम दबा दो आगे से, तो वो बहुत तेज़ी से आगे जाने लगता है ना। सेम प्रोसेस है, यहाँ से पानी आ रहा था, बहुत हाई टाइड आ रही थी, तुमने गड्ढे बना दिए छोटे छोटे और उसके अंदर से पानी निकाला। सोचो कितनी प्रेशर से जाएगा, और इतनी प्रेशर से जाएगा कि अंदर जो टरबाइन है वो घूमने लगेगी। और ये तो हमने पूरे चैप्टर में भैया अब सीख लिया है कि टरबाइन घूमी मतलब मोशन मिला, मोशन मिला मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो गई, बस सिंपल। प्रोड्यूसर कौन कौन से हैं? Russia, France, Gulf of Kutch, और इंडिया में है कुछ huge tidal mill farms. Biogas, अब बात करते हैं बायोगैस की। ऑर्गेनिक वेस्ट, पॉटी और कूड़े वूड़ा, जो खाने का कूड़ा होता है ना, जैसे कि हम केले के छिलके, ये सारा ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, such as dead plant and animal, और डेड प्लांट्स, एनिमल्स, हमारा वेस्ट, एनिमल डंग, किचन का वेस्ट, ये सारा जो है इसको एक गैसियस फ्यूल में कन्वर्ट किया जाता है जिसे कहते हैं बायोगैस। इस सोचो ये कूड़ा जो हमारे लिए वेस्ट है, ये एक्चुअली में एक फ्यूल है जिसे कहते हैं बायोगैस, और कितना बढ़िया फ्यूल है, कभी खत्म ही नहीं होगा, है ना। The organic waste is decomposed by bacteria in biogas digesters to emit biogas, which is essentially a mixture of methane and carbon dioxide.
बायोगैस बनाई जाती है। देखो बायोगैस डाइजेस्टर, ये गैस टैंक है, इसमें कूड़ा आया आपका, ठीक है, जो आया और उसके बाद उसको काफ़ी दिन तक इसमें केमिकल रिएक्शंस होते हैं, बायोगैस निकलती है फिर इससे, जो कि बनी होती है मेनली मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड से, और इसको फिर आगे जाके यूज़ कर लिया जाता है। बायोगैस एक एक्सेलेंट फ्यूल माना जाता है किसके लिए? कुकिंग के लिए, फूड को कुक करने के लिए। और ह्यूज अमाउंट ऑफ मैन्योर इससे हर साल मिलता है। मैन्योर क्या होता है? पेड़ों खाद कहते हैं हिंदी में, जो में डाली जाती है, पेड़ों का खाना है वो। तो है ना बढ़िया चीज़। With this we come to an end to this chapter. हमने कर लिया चैप्टर खत्म। फटाफट मेरे को कमेंट करके बता दो भाई वीडियो में कैसी लगी, मजा आया कि नहीं आया, चैप्टर समझ में आया कि नहीं आया, how much did this video help you, ये भी मुझे फटाफट बता दो कमेंट करके। वीडियो अच्छी लग गई तो वीडियो को लाइक कर दो जी, और चैनल को जिसने सब्सक्राइब, देखो मुझे लगता है कि तुमने कर दिया है, ये मेरे दिल की भावना है, अब तुम इसको गलत मत होने देना। चैनल को अगर नहीं करा चुपके से कर लो, किसी को नहीं पता चलेगा, अभी कर लो फटाक से, ठीक है जी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय हैगा जी, मौज मस्ती करते रहो और चक दे फटे बले बले।